यह है तामिल नाडू जो की एरिया वाइज हमारे देश का दस्वाँ सबसे बड़ा राज्य है जो अपने टैंपल्स, फैस्टिवल्स और यहां के तमिल कल्चर के लिए जाना जाता है वहीं आज के टाइम पे से भारत का इंडस्ट्रियल हब भी कहा जाता है तो आईए आज क संख्याम अपने स्टील एंड टेक्स्टाइल इंडस्ट्रिज के लिए जाना जाता है जिससे कि यह सालाना काथी बड़ा रेवनिव चनरेट करता है वहीं आके इस्टीमेर्टेड कोपुलेशन लगबग 11 लाख लोगों की है तथा इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज भीया त इसके टाइम पर तामिल नाडू के सबसे क्लीने स्टीज में गिना जाता है तथा इसे एक मेजर इंजिनियरिंग एक्विप्मेंट मैनुफैक्ट्रिंग एंड फैब्रीकेशन हब ऑफ इंडिया भी कहा जाता है जहांकि एस्टीमेटेड पॉपुलेशन रगबग 11.82 वर्तमान समय में तामिल नाडू की सांस्कृतिक राजधानी के तौर पे जाना जाता है मदूराई की मेजर इकॉनमी यांकी लोकल इंडिस्ट्री और टूरिजम सेक्टर पर आधा दीत हैं वहीं यांकी एस्टीमेटेड पॉपलेशन 17.66 लोगों की है जो की 1.85 परसेंट क ग्रोथ रेट के साथ आगे बढ़ रही हैं नमबर टू कोयम बतूर सिटी यह तामिल नाडूराज्य का सबसे बड़ा इंडिस्ट्रियल सिटी है जिसे भारत का मंचेस्टर भी कहा जाता है वहीं कोयम बतूर आज के टाइम पे मैनुफैक्ट्रिंग, एजूकेशन और हेल् कर रहा हैं तथा ये सहर प्राकृतिक रूप से भी काफी समरिद्ध है जहां कि आबादी लगभग 28.60 लाख लोगों की है नमबर वन चैन्नाई सिटी यह हमारे भारत का छठा सबसे बड़ा सहर और तामिल नाडूराज्य की राज्थानी है वहीं चैन्नाई जीडिपी वा पर यहां के सर्विस सेक्टर्स पर आधारीत है तथा चिन्नी इंफ्रास्ट्रचर वाइस भी एक वेल डेवलप्ट सिटी है जहां पर आपको सभी तरह की मौडर्न सुधाय देखने को मिलेंगी